जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका Bhaskar Astro यूट्यूब चैनल में। मैं हूं सर्वेश कुमरावत, ज्योतिषी और टैरो कार्ड रीडर। एक बार फिर से हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICC men's cricket world cup 2023 के बारे में, जो कल से शुरू हो रहा है 5 अक्टूबर से, और ये 13वां एडिशन है, 13th addition या 13वां संस्करण है जो भारत में आयोजित हो रहा है। 5 अक्टूबर 2023 से 19 नवंबर 2023 तक ये जो वर्ल्ड कप है ये चलेगा और इसमें 10 टीमें हिस्सा ले रही हैं। अफगानिस्तान है इसमें, ऑस्ट्रेलिया है, इसके अलावा इसमें Bangladesh, England, India, Netherland, New Zealand, Pakistan, South Africa और श्रीलंका। ये 10 टीमें हैं, 10 अलग अलग वेन्यू हैं जहां पर ये वर्ल्ड कप के मैच होंगे। इस वर्ल्ड कप में फॉर्मेट ऐसा है कि हर टीम एक दूसरे के साथ एक एक मैच खेलेगी। मतलब जैसे 10 टीमें हैं तो हर टीम 9 मैच खेलेगी जो ग्रुप स्टेज है, और फिर उस 9 में से जो पॉइंट्स टेबल रहेगी उसमें जो टॉप की 4 टीमें रहेंगी वो सेमीफाइनल में खेलेंगी, और फिर सेमीफाइनल में से जो विनर होगा वो फाइनल खेलेगा। तो इस तरह से हमें वर्ल्ड कप का विनर मिलेगा। अब इसमें जो है टैरो कार्ड्स के थ्रू मैंने प्रेडिक्ट करने की कोशिश की है, और सेमीफाइनल कौन सी टीम खेलेगी इस बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे, और बाकी ओवरऑल सभी टीमों के बारे में बात करेंगे, कप्तानों के बारे में बात करेंगे, उनके परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे। मेनली हम देखेंगे कि किस टीम के वर्ल्ड कप जीतने के एटलीस्ट सेमीफाइनल खेलने के चांसेस ज्यादा हैं। तो अब देखिए, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से सबसे पहले तो मैं रिक्वेस्ट कर दूं, डिस्क्लेमर यहाँ पर दे देता हूँ कि इस प्रेडिक्शन के बेस पे या इस वीडियो के बेस पे आप किसी भी प्रकार का कोई जुआ सट्टा या कोई भी पैसे नहीं लगाएं। अगर आप लगाते हैं उसके बावजूद भी तो उसमें जो भी प्रॉफिट लॉस होगा उसके जिम्मेदार आप ही रहेंगे। Bhaskar Astro या मैं उसमें किसी भी तरह से रिस्पॉन्सिबल नहीं रहेंगे। तो ये तो हो गई डिस्क्लेमर की बात। आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड कप के हर एक मैच का प्रेडिक्शन इस चैनल पर अपलोड होगा रोज शॉर्ट्स के फॉर्म में। जैसे अभी कल पहला मैच है इंग्लैंड और न्यूजीलैंड का, तो उसका जो मैच प्रेडिक्शन का जो शॉर्ट वीडियो है वो थोड़ी देर में अपलोड हो जाएगा, शाम तक हो जाएगा, 5 या 5:30 बजे तक। तो हर एक मैच का ऐसे prediction video short video के रूप में अपलोड होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है सबसे पहले, और बेल आइकॉन को प्रेस करना है। बेल आइकॉन को प्रेस करेंगे तो 3 ऑप्शंस आपको नजर आएंगे, ऑल को आपको सिलेक्ट करना है। अब देखिए यहाँ पर जो हर टीम है, तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं अफगानिस्तान से।
अफगानिस्तान की टीम है और इसके जो कप्तान है वो है हशमतुल्लाह शाहिदी। तो अफगानिस्तान के कप्तान और अफगानिस्तान की जो क्रिकेट टीम है उनके लिए कार्ड आए हैं 9 of pentacles, high priestess card और क्वीन ऑफ कप्स कार्ड। तो ये कार्ड आए हैं अफगानिस्तान की टीम के लिए। अगर मैं आपको बता पाऊं तीनों एक साथ रख के, तो ये जो कार्ड है ये अफगानिस्तान के लिए आए हैं। उनके जो कप्तान है नए हैं और 9 ऑफ पेंटेकल्स कार्ड उनके लिए आया है। तो देखिए, अगर अफगानिस्तान की बात करें, उनके कप्तान की बात करें हशमतुल्लाह शाहिदी की, तो समय उनके लिए टाइम अच्छा रहेगा, टूर्नामेंट अच्छा रहेगा उनके लिए, लेकिन कहीं ना कहीं स्किल की कमी उनमें या उनकी टीम में है और इस कारण से वो थोड़ा सा स्ट्रगल करेंगे इस टूर्नामेंट में, लीग या ग्रुप स्टेज में की मैं बात कर रहा हूँ, सारी टीमों की ग्रुप स्टेज की। तो इस कारण से वो थोड़ा सा स्ट्रगल करेंगे। लेकिन जैसे कल हमने देखा वार्म अप मैच था अफगानिस्तान और श्रीलंका का, वहां पर अफगानिस्तान ने बहुत अच्छे से चेज किया टारगेट। तो यहाँ पर खास करके देखिए पाकिस्तान और बांग्लादेश से जो अफगानिस्तान के मैच होंगे तो वहां पर ही चौंकाने वाले रिजल्ट दे सकती है अफगानिस्तान। आप नोट कर लीजिएगा, पाकिस्तान और बांग्लादेश, खास करके पाकिस्तान की मैं यहाँ बात करूं तो उनके साथ ये मैच क्रूशियल होगा और अच्छा परफॉर्म करेंगे। ओवरऑल जो इनका परफॉर्मेंस होगा, जो इनका स्तर है उससे कहीं ऊपर ही रहेगा इनका परफॉर्मेंस। लेकिन ये सेमीफाइनल खेले वैसे चांसेस नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं इनको एक यहाँ से काफी पॉजिटिव्स मिलेंगे। तो ये तो हुई अफगानिस्तान की बात। अब हम आते हैं ऑस्ट्रेलिया की तरफ। तो ऑस्ट्रेलिया के कप्तान पैट कमिंस और उनकी टीम ऑस्ट्रेलिया की पैट कमिंस के नेतृत्व में ऑस्ट्रेलिया ये वर्ल्ड कप खेलेगा और उनके लिए कार्ड आए हैं page of pentacles, the hermit और टू ऑफ वैंड्स। ये कार्ड मैं आपको अगर शो करूं तो page of pentacles, the hermit और टू ऑफ वैंड्स, ये कार्ड आए हैं अफगानिस्तान के लिए। अब यहाँ पर देखिए ऑस्ट्रेलिया के लिए आए हैं ये कार्ड। ऑस्ट्रेलिया की मैं बात करूं तो अनुभव की कमी पैट कमिंस में जरूर रहेगी, क्योंकि उनको बड़े लेवल पे खेलने का अनुभव नहीं है। जरूर उन्होंने WTC win किया होगा, लेकिन बड़े टूर्नामेंट में कैसे खेलना चाहिए वो थोड़ा सा एक अनुभव की कमी उनको महसूस होगी। कोई बहुत खास टूर्नामेंट नहीं रहने वाला पैट कमिंस के लिए, लेकिन बड़े मौकों पर ही थोड़ा सा संघर्ष करते नजर आएंगे। इनको इनके सीनियर प्लेयर्स जो हैं, जो ऑस्ट्रेलिया के सीनियर प्लेयर्स हैं, उनका मार्गदर्शन जरूर चाहिए, अदरवाइज ये थोड़ा सा टीम डगमगा सकती है। हालांकि फिर भी जो इनकी टीम है परफॉर्मेंस अच्छा करेगी, ओवरऑल एक टीम के रूप में अच्छा खेलेंगे ये और सेमीफाइनल खेलने के चांस हैं, लेकिन थोड़े से कम है यहाँ पर। अगर कार्ड्स के अकॉर्डिंग मैं देखूं तो चाहे ऑस्ट्रेलिया कितनी भी मजबूत टीम हो, लेकिन जो कार्ड्स यहाँ पर बता रहे हैं मैं उसके अकॉर्डिंग ही आपको बताऊंगा। हालांकि सेमीफाइनल से पूरी तरह बाहर है ये नहीं कह सकते हम, खेलेगी सेमीफाइनल लेकिन चांसेस बहुत कम है। यहाँ पर थोड़ा सा उलटफेर कहीं न कहीं हो सकता है। तो ये हुई ऑस्ट्रेलिया की बात। अब हम बात करते हैं बांग्लादेश की। बांग्लादेश की क्रिकेट टीम के कप्तान है शाकिब अल हसन और उनके नेतृत्व में टीम यहाँ पर आई है। उनके लिए कार्ड आए हैं the lovers card, five of wands card और किंग ऑफ वैंड्स कार्ड। अगर कार्ड्स मैं आपको शो करूं तो ये बांग्लादेश के लिए कार्ड आए हैं और उनके कप्तान के लिए कार्ड आए हैं। The lovers card, देखिए शाकिब अल हसन के लिए टूर्नामेंट बहुत अच्छा रहने वाला है। उनके इंडिविजुअल की अगर बात करें तो कप्तानी कह लें, बैटिंग, बॉलिंग ऑलराउंडर तो है ही वो, तो उनके डिसीजंस काफी अच्छे होंगे और <clears throat> उनकी अगर देश की बात करें तो उनके फेवरेट रहेंगे काफी और वो उनके फैंस को निराश भी नहीं करेंगे। ओवरऑल प्रदर्शन की बात करें या वर्ल्ड कप की बात करें तो देखिए यहाँ पर एक टफ बांग्लादेश के जो मैचेस होंगे ना वो काफी क्लोज होंगे। अब देखिएगा बांग्लादेश अधिकतर जो मैच खेलेगी बहुत क्लोज खेलेगी, बहुत कम मार्जिन से हार जीत होगी, बहुत कम रनों के अंतर से या बहुत कम विकेटों के अंतर से हार जीत होगी, या कोई हारते हारते जीत जाए या जीतते जीतते बहुत कम मार्जिन से हार जाए, इस तरह के मैचेस बांग्लादेश खेलेगी। अपने जो ग्रुप स्टेज के मैच है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर देखिए सेमीफाइनल की दौड़ में भी ये रहेंगे, लेकिन इनका जो टीम परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छा नहीं रहेगा। इनके कप्तान का जो लेवल है उसके अकॉर्डिंग ये अपनी टीम को नहीं संभाल पाएंगे, तो इसलिए बहुत कम चांसेस हैं सेमीफाइनल के। अब हम बात करते हैं इंग्लैंड की। इंग्लैंड की टीम के कप्तान जोस बटलर, उनके लिए कार्ड आया है Ace of Pentacles, the Hierophant card और एस ऑफ वैंड्स कार्ड। अगर मैं कार्ड्स की बात करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये तीनों कार्ड्स ये आए हैं इंग्लैंड के कप्तान जोस बटलर और इंग्लैंड की क्रिकेट टीम के लिए। बहुत ही अनुभवी खिलाड़ी है जोस बटलर और काफी अपने अनुभव का पूरा यहाँ पर यूज करेंगे ये ICC cricket world cup 2023 में ग्रुप स्टेज में काफी अच्छा इनका रहेगा। एक चैलेंज ये हर टीम को देंगे अलग तरह का और बड़ा चैलेंज देंगे, मतलब हर मैच में कुछ ना कुछ ये अपनी ये जो कप्तानी के बल पर कुछ अलग डिसीजन, कुछ out of the box decision ये जरूर लेंगे और अपने एक्सपीरियंस का ये पूरा यूज करेंगे। और इंग्लैंड की टीम में जो अनुभवी खिलाड़ी हैं उनका भी इनको सपोर्ट काफी अच्छा मिलेगा। कप्तानी तो बेहतर रहेगी ही, अधिकतर मैचों में ये टॉस जीतेंगे।
प्रदर्शन की बात करें या वर्ल्ड कप की बात करें तो इनका ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है ग्रुप स्टेज के मैचों में पक्का अच्छा रहेगा, बढ़िया रहेगा और ये टीम सेमीफाइनल में पहुंच रही है। इंग्लैंड की टीम सेमीफाइनल खेलेगी। ICC cricket world cup 2023 का सेमीफाइनल मैच इंग्लैंड खेल रही है। जीतेगी या नहीं वो हम बाद में देखेंगे, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं कि कौन सी टीम सेमीफाइनल खेल सकती है। तो यहाँ पर इंग्लैंड की टीम तो फॉर श्योर दिख रही है सेमीफाइनल का। अब हम बात करें इंडिया की, भारत की। तो अब देखिए इंडिया के जो कप्तान है क्रिकेट टीम के रोहित शर्मा, जो हम फेवरेट, उनके लिए कार्ड आया है। देखिए 4 ऑफ कप्स कार्ड आया है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स कार्ड आया है और 8 ऑफ पेंटिकल्स कार्ड आया है। ये भारत के कार्ड हैं। अगर मैं आपको शो कर पाऊं तो ये कार्ड्स रोहित शर्मा और इंडिया की क्रिकेट टीम के लिए आए हैं। अब देखिए रोहित शर्मा के लिए यहाँ कैसा है। रोहित शर्मा के लिए बहुत सुनहरा मौका है ये, बशर्ते ये हर मौके को पहचाने। हर मैच दर मैच की मैं बात कर रहा हूँ कि हर मैच इनके लिए बहुत ही अच्छा एडवांटेज लेकर आएगा और काफी इनको सपोर्ट भी मिलेगा इनकी टीम का। मैच दर मैच जैसे जैसे ये टूर्नामेंट आगे बढ़ता जाएगा, इंडिया की टीम का परफॉर्मेंस वैसे वैसे इम्प्रूव होता जाएगा। अब यहाँ पर रोहित शर्मा की अगर हम बात करें तो इनको मौकों को भुनाना होगा। देखिए पॉइंट्स कैसे मिलेंगे, हर मैच जीतो और पॉइंट्स गेन करो। अब यहाँ पर हर मैच के 2 पॉइंट्स मिलेंगे, लेकिन अब वो मैच जीतना ज्यादा जरूरी, तभी पॉइंट्स मिलेंगे। अब उस मैच को जीतने के लिए जो इनको चांसेस एडवांटेजेस मिलेंगे, या मैं बोलूं कि जो भाग्य का साथ मिलेगा, वहां पर अगर ये क्लिक कर गए तो ये मैच दर मैच काफी इंप्रूव होते जाएंगे और प्रदर्शन भी अच्छा होता जाएगा, सेमीफाइनल के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। भारत भी सेमीफाइनल खेल रही है। ICC men's cricket world cup 2023 का सेमीफाइनल। देखिए एक तो मैंने अभी इंग्लैंड का बताया कि इंग्लैंड खेलेगी, दूसरा इंडिया खेलेगी। अब हम बात करें नीदरलैंड्स की, तो नीदरलैंड्स के कप्तान है स्कॉट एडवर्ड्स और नीदरलैंड के कप्तान उनके लिए कार्ड आया है knight of wands, 4 of wands और 6 ऑफ कप्स कार्ड। ये आए हैं नीदरलैंड्स की टीम के लिए। अगर मैं आपको प्रॉपर बता पा रहा हूं तो ये कार्ड्स हैं नीदरलैंड के लिए आए हैं। देखिए नए कप्तान हैं तो अच्छा मौका इनके पास है और अनुभव की कमी इनके पास रहेगी। देखिए जो कार्ड्स मुझे शो कर रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर अनुभव की कमी इनके पास रहेगी। ये बार बार अपने सीनियर प्लेयर्स की तरफ जाएंगे।
अब वो हर बात आती है नहीं है, इंटरनली डिस्कशन करते हैं, लेकिन जो कार्ड्स बता रहे हैं ये बार बार सीनियर प्लेयर्स की तरफ रुख करेंगे और अनुभव की कमी इनमें साफ दिखेगी। हालांकि ओवरऑल टीम को ये अच्छा मेंटेन करके चलेंगे और इनके जो लेवल है उसके हिसाब से ये ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर देंगे। वर्ल्ड कप जीतने, देखिए ये कैसे मैच हारेंगे, ये जल्दबाजी में मैच हारेंगे। किसी मैच को जल्दी फिनिश करना, कोई भी डिसीजन जल्दी ले लेना कि अगर कोई बॉलर है अच्छी बॉलिंग कर रहा है तो एक या दो ओवर और करवा ले, तो नहीं, ये हटा देंगे उसको बॉलिंग से, दूसरा बॉलर लेके आएंगे। फ्रिक्वेंट चेंजेस है, कुछ भी हो सकता है जल्दबाजी में। तो एक चीज ये है। दूसरा हम बात करें न्यूजीलैंड की, नीदरलैंड हो गया, हम न्यूजीलैंड की अगर हम बात करें तो न्यूजीलैंड के कप्तान केन विलियमसन है। न्यूजीलैंड और उनके कप्तान के लिए कार्ड आए हैं page of cups, the moon और थ्री ऑफ वैंड्स कार्ड। अगर मैं आपको बता पाऊं कार्ड्स तो ये हैं न्यूजीलैंड के लिए ये कार्ड आए हैं। पेज ऑफ कप्स, देखिए अपॉर्चुनिटी तो यहाँ पर केन विलियमसन के लिए बहुत अच्छी है। पिछले जो दो वर्ल्ड कप हुए हैं तो उसमें ये टीम रनर अप रही है, मतलब पिछले दो वर्ल्ड कप लगातार फाइनल खेली है ये टीम। एक बार शायद ऑस्ट्रेलिया से खेली, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो मैं श्योर नहीं हूँ। और दूसरा जो पिछला वर्ल्ड कप था 2019 का, उसमें इंग्लैंड के साथ इनका फाइनल हुआ था। अब यहाँ पर देखिए मौका तो काफी अच्छा है इनके लिए, लेकिन कंसिस्टेंसी की कमी रहेगी केन विलियमसन में। अपनी कप्तानी को कह लें, लेकर कह लें या फिर परफॉर्मेंस को लेकर कह लें, एक निरंतरता नहीं रहेगी। ओवरऑल टीम को मैनेज करने में भी ये कहीं ना कहीं पिछड़ते नजर आ रहे हैं। और सेमीफाइनल की बात करें तो मुझे नहीं लगता कि न्यूजीलैंड सेमीफाइनल में पहुंचेगी, क्योंकि एक तो कप्तान में निरंतरता की कमी, टीम को मैनेज भी मुश्किल से कर पाएंगे। दूसरा प्रदर्शन की अगर बात करें तो वहां पर भी इनका जो लेवल है पिछले दो वर्ल्ड कप में जिस तरह से खेले वैसे यहाँ पर नहीं खेलते हुए दिख रहे हैं। तो न्यूजीलैंड सेमीफाइनल में कार्ड्स के अकॉर्डिंग तो नहीं खेल रही है। अब हम बात करें पाकिस्तान की। पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम और उनके लिए कार्ड आए हैं knight of pentacles, the world card और क्वीन ऑफ सोर्ड्स कार्ड। अगर मैं आपको कार्ड शो कर पाऊं तो ये रहे उनके कार्ड्स, आप देख सकते हैं। बाबर आजम और पाकिस्तान के लिए ये कार्ड्स आए हैं। तो देखिए कप्तानी की बात करें, इंडिविजुअल परफॉर्मेंस की बात करें तो अच्छा समय इनके लिए रहेगा। कप्तानी भी बहुत अच्छी करेंगे, स्मार्ट कैप्टनसी करेंगे, जिसके लिए जाने भी जाते हैं। हाँ, थोड़ा सा इनका जो इंडिविजुअल परफॉर्मेंस है, बैटिंग बेटर है ये, तो जो इंडिविजुअल परफॉर्मेंस है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ऊपर नीचे जरूर रहेगा।
लेकिन अगर बात करें इनकी प्रदर्शन की, तो ग्रुप स्टेज में अच्छा प्रदर्शन करेगी ये टीम, लेकिन सेमीफाइनल में पहुंचे उसके लिए थोड़ा सा कहीं ना कहीं ऊपर नीचे मामला हो सकता है, तो वहां पर इसको ध्यान रखना चाहिए। अब हम बात करें साउथ अफ्रीका की, तो साउथ अफ्रीका की टीम, उनके जो कप्तान है टेम्बा बाउमा, उनके लिए कार्ड आए हैं ये देखिए, Ace of cups, the magician और 9 ऑफ स्वॉर्ड्स कार्ड्स, उनके लिए ये कार्ड आए हैं। अब यहाँ पर साउथ अफ्रीका का क्या है, देखिए साउथ अफ्रीका के कप्तान के लिए कार्ड अच्छा आया है, तो यहाँ पर कप्तानी अच्छी रहेगी, निर्णय भी सही रहेगा और एग्रेसिव कैप्टनसी रहेगी उनकी। प्रदर्शन की बात करें तो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करेंगे और काफी अच्छा रहेगा। लेकिन सेमीफाइनल ये खेले या एटलीस्ट सेमीफाइनल तो खेल जाएंगे, लेकिन वर्ल्ड कप ये टीम नहीं जीत रही, साउथ अफ्रीका वर्ल्ड कप नहीं जीत रही है। सेमीफाइनल में जरूर खेल सकती है। तो ये चार टीम सेमीफाइनल की अभी तक आई है। श्रीलंका जो है एक टीम बची है, तो श्रीलंका का हम देखते हैं। श्रीलंका के कप्तान है दसुन शनाका और उनके लिए कार्ड आए हैं, एक तो डेथ कार्ड आया है, दूसरा कार्ड आया है the devil card और तीसरा आया है 3 ऑफ पेंटेकल्स कार्ड। अब देखिए यहाँ पर ये कार्ड मैं आपको शो कर पाऊं अगर कार्ड, तो ये कार्ड आए हैं श्रीलंका के लिए। अब यहाँ पर दसुन शनाका के लिए एक नई शुरुआत होगी, एशिया कप के परफॉर्मेंस को भुला करें कि ये फिर से टीम रीबिल्ड करेंगे, कुछ नए खिलाड़ी भी आए हैं, तो काफी अच्छा इनका स्ट्रेटेजी अप्रोच वगैरह सब अच्छा रहेगा, नया रहेगा। और प्रदर्शन की बात करें तो कहीं ना कहीं ये अपने लेवल के हिसाब से नहीं खेलते दिख रहे हैं। कुछ मैचों में इनका जो प्रदर्शन है, मतलब जैसे चेस करना गए तो वहां पर ये पीछे रह जाएंगे, बॉलिंग में ये कमजोर रह जाएंगे। और ओवरऑल अगर बात करें तो सेमीफाइनल में अगर ये खेले, इसके चांसेस यहाँ पर तो मुझे नहीं दिख रहे हैं। सेमीफाइनल में ये टीम खेलती नहीं दिख रही है। तो सेमीफाइनल की चार टीमें जो है मैंने बताई आपको, पहली है इंग्लैंड, दूसरी है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, और कहीं ना कहीं साउथ अफ्रीका सेमीफाइनल तो जरूर खेलेगी, वर्ल्ड कप लेकिन नहीं जीत पाएगी। तो ये चार टीमें और थोड़े बहुत चांसेस पाकिस्तान के यहाँ पर दिख रहे हैं। तो ओवरऑल पांच टीम, जिसमें से पांच में से जो टॉप 4 टीमें जो सेमीफाइनल खेल रही है वो है ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, इंडिया और साउथ अफ्रीका। वर्ल्ड कप नहीं जीतेगी लेकिन सेमीफाइनल तक जरूर ये पहुंच सकती है इस बार, क्योंकि काफी अच्छी टीम है। तो ये था ओवरऑल हर टीम के बारे में वीडियो। अगर वर्ल्ड कप की बात करें तो ओवरऑल वर्ल्ड कप का जो आयोजन है अच्छा रहेगा। अब इसमें एक चीज ये दिख रही है कि कहीं ना कहीं ऐसी स्थिति बन सकती है कि ट्रॉफी शेयर करना पड़े, दो टीमों को। अब वो तो आगे की स्थिति काफ़ी, अभी तो लंबा समय है, खैर आगे हम देखेंगे, लेकिन वर्ल्ड कप का जो प्रदर्शन है अच्छा रहेगा। हालांकि इंग्लैंड इस बार शायद वर्ल्ड कप अपना रिटर्न नहीं कर पाए, कोई नई टीम दूसरी टीम आएगी। तो ये था ओवरऑल वीडियो वर्ल्ड कप के बारे में। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपके अकॉर्डिंग टॉप 4 टीम जो है क्वालिफाई करेगी सेमीफाइनल के लिए, वो कौन सी टीम होगी। और अगर आप चाहते हैं, आप वीडियो चाहते हैं, हर जो वर्ल्ड कप का मैच है हर मैच के बारे में वीडियो चाहते हैं अगर आप, तो आप हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और उसको बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि रोज एक शॉर्ट वीडियो अपलोड होगा हर मैच का, उसमें इंडिविजुअल प्रेडिक्शन रहेगा कि कौन सी टीम जीत रही है। जैसे कल का मैच है फर्स्ट मैच, तो उसका जो शॉर्ट वीडियो है वो आज शाम को अपलोड हो जाएगा। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करना है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।